पुन्हाना में दो पड़ोसियों में बच्चों के जगड़े को लेकर हुए बावाल में पुलिस ने कठोर कारेवाई किया है जहां दोनों पक्षों की ओर से करीब 327 लोगों के खिलाव बिबिन दाराओं के तहत मामला दर्ज किया गया है वहीं दोनों पक्षों के पुलिस ने बारक आरोपियों को गिरफतार किया है जिनको आज अदालत में पेज किया गया है जहां से सभी आरोपियों को जेल भेज दिया गया है छेतर में आपसी भाईचारा वसानती कायम रखने के लिए नूजिला के डीसी वा एसपी ने दोनों जिन्दगी मीडिया गुरूप के रिपोटरन ने बताया वहीं एसपी ने चेतावनी दिते हुए कहा कि दोनों पड़ोसियों के जगडे को उधार्मिक रंगियों देने वालों के खिलाप सकत कारवाई की जाएगी पुनहाना थाना पर वारी अजबीर भढ़ाना ने बताय कि मंगलवार को कस्वा पुनाना में दो पक्षों के हुए जगडे में एक पक्ष के नूर हुसन की सिकायत पर पुनित नेमचंद सहीत बार लोगों के खिलाप तता दूसरी पक्ष के नेमदत की सिकायत पर लियाकस शौकत रफीर आमीर अनीश युसूफ जकारा फिर्दोस जेतुन ताजे साकीर सौपीन सम्मास लद्दाम सहीत तीन सो लोगों के खिलाप घर में घुसकर हमला करने चेड़ चाड़ करने लोगड़न को लंगन करने सहीत आदा दर्जन धाराओं के तहत मामला दर्च किया गया है उन्होंने बताय कि एक पक्ष के नूर हसन सौकत बस सीम नजीम तथा दूसरा पक्ष हरियोम दमाचंद ललित नेमचंद हरियोम गौरव संदीप पुनित और सुनील सहीत बार लोग को गिरफतार कर लिया गया है जल्द है अन्य आरोप्य को भी गिरफतार किया जाएगा गौरतलव है कि मंगलवार को पुनाना के नकनपूर मे बच्चों के जगडे में दो पक्ष आपस में भीड़ गए दोनों ही पड़ोसी है एक बार तो पुलिस ने दोनों पक्षो का मामला सांत करा दिया लेकिन दोनों पक्ष फिर से लड़ गई ये जगड़ इतना बढ़ गया कि दोनों तरफ से जमकर पत्रा और फाइरिंग पक्षुकी एक दर्जन से अधिक लोग घायल हो गए उन्होंने कहा कि फिलाल कस्वे में पूरी तरह सांती है किसी भी अपीरे घटना से निपटने के लिए पुलिस वेल टैनात किया गया है तो तो समय समय पर पुलिस गस्त कर रही है